हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to the online portal of S G classes. और बेटे आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास इलेवेंथ की Business स्टडीज़। मैंने आपको इकोनॉमिक्स पढ़ानी ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है और इकोनॉमिक्स में हम लोग फर्स्ट चैप्टर कर चुके हैं और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी एक सब्जेक्ट Business स्टडीज़। देखिए, चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक बातें मैं आपके साथ कर लेता हूँ। जैसे कि आप लोग क्लास टेंथ से क्लास इलेवेंथ की तरफ आए तो आप लोगों ने ऑप्ट किया कॉमर्स, ठीक। अब सबसे पहले तो बात समझते हैं एक्चुअली कॉमर्स क्या है, क्योंकि हमारे लिए एक बड़ा एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो जाएगा कि अगर हमसे कोई ये पूछ ले। अब इन दिनों लोग बड़े इंटरेस्ट लेंगे आपकी लाइफ में कि भाई आप टेंथ के बाद क्या कर रहे हो, क्या करा आपने टेंथ के बाद, क्या ऑप्ट करा। अड़ोसी पड़ोसी भी आगे सलाह दे जाएंगे कि बेटा तुमने कॉमर्स क्यों ले ली। कोई पूछ लेगा भाई कॉमर्स क्या होता है, तो आप उसे क्या बता पाएंगे कि कॉमर्स एक्चुअली है क्या। कहीं ना कहीं जब आप कॉमर्स ऑप्ट करते हैं तो आपके दिमाग में ये ज़रूर होता है कि हम एक Business लाइन की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी कि हम कुछ ऐसा करेंगे जहां हम कुछ कोई व्यापार करेंगे, कोई सर्विस प्रोवाइड कराएंगे, Business करने में हेल्प करेंगे किसी की, या खुद का Business करेंगे। तो कहीं ना कहीं कॉमर्स में एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है ट्रेड। ट्रेड का मतलब है या तो आप खरीद कर बेच रहे हो या बना कर बेच रहे हो। तो एक तो होता है ट्रेड, यानी कि एक तो आप बात कर रहे हैं Business की, व्यापार करने की, करेक्ट। और साथ ही साथ Business अकेले में थोड़ी रन हो पाएगा। Business को हेल्प करने के लिए कुछ हेल्पिंग हैंड्स की ज़रूरत होगी। Business के कुछ हेल्पिंग हैंड्स होंगे जो Business को चलाने में हमारी हेल्प करेंगे, ठीक। जैसे कि इंश्योरेंस हो सकता है, बैंकिंग हो सकता है, ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है, कम्युनिकेशन हो सकता है। ये सब Business को रन करने में हमारी हेल्प करते हैं। तो ये मिलकर हमारा बनता है कॉमर्स। अब जब हमने कॉमर्स ले ली और कॉमर्स में हम पढ़ रहे हैं Business और Business के हेल्पिंग हैंड्स, तो इसी Business की हम क्या करने जा रहे हैं, स्टडी करने जा रहे हैं। कि सबसे पहला सवाल तो ये कि एक्चुअली Business ही क्या है। हमें तो ये ही नहीं पता अभी तक कि Business क्या है।
दूसरी बात, Business क्या है और Business को कौन सी चीज़ें हमारी चलाने में हेल्प करेंगी, Business कितने टाइप का होता है, अकेला पर्सन Business करता है तो उसको क्या बोलते हैं, एक से ज़्यादा लोग Business करें तो क्या होगा, ठीक। तो इन सब सवालों के जवाब हमें इस सब्जेक्ट में मिलते हैं जिसका नाम है Business स्टडीज़। इलेवेंथ क्लास में हम लोग Business स्टडीज़ के बेसिक्स पढ़ते हैं कि Business क्या है, कितने टाइप का होता है, रिटेल Business क्या है, होलसेल Business क्या है, इन सब की बात हम इलेवेंथ क्लास में करते हैं। ट्वेल्थ क्लास में हम इसी Business का एक इम्प्रोवाइज्ड वर्जन पढ़ते हैं और क्लास ट्वेल्थ में हम पढ़ते हैं Business मैनेजमेंट, एक बड़े Business को कैसे मैनेज किया जाए, ये सब बातें हम ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट है, बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट है, ठीक। और अगर मैं इसके पेपर पैटर्न की बात करूं तो 80 मार्क्स की थ्योरी होती है और 20 मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है। प्रैक्टिकल में आपके स्कूल टीचर आपको कोई ना कोई एक फाइल वगैरह बता देंगे और उसके बाद जो है आप 20 मार्क्स आपको वहाँ मिलते हैं और 80 मार्क्स की आपकी थ्योरी होती है। अब यहाँ एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि Business स्टडीज़ में जो डायरेक्ट क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन कैसे, अगर मैं आपसे सीधा सीधा पूछ लूँ Business क्या है, that is a direct question, और मैं इसी के ऊपर एक स्टोरी बनाकर दे दूं तो that is a indirect question. तो यहाँ पर थ्योरी में एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और साथ ही साथ आती हैं केस स्टडीज, क्लास इलेवेंथ में भी और क्लास ट्वेल्थ में भी, ठीक। एमसीक्यूज भी आते हैं 20 मार्क्स के, तो 20 मार्क्स के एमसीक्यूज हो गए, बचे 60 मार्क्स। 60 में से बेटे अप्रोक्सीमेटली 40 मार्क्स के आसपास की केस स्टडी क्लास इलेवेंथ में आती है और ट्वेल्थ में तो बहुत ही ज़्यादा आती हैं केस स्टडीज़, लगभग पूरा पेपर केस स्टडी पर ही बेस्ड होता है। तो बेटे ये मैं बातें आपको क्यों बता रहा हूँ, ये बातें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि Business स्टडीज़ को पढ़ने का तरीका अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स से अलग है, हर सब्जेक्ट अलग है, उसे पढ़ने का तरीका अलग है। अकाउंट्स में न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हैं, आप वहाँ फोकस करें, बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात, जब आप इको पढ़ते हैं तो इको में आप क्या करते हैं, इको में आप higher order thinking skills question, HOTS questions पे ध्यान देते हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चंस पर ध्यान देते हैं। वहाँ केस स्टडीज बहुत ज़्यादा नहीं आती, लेकिन क्वेश्चन आंसर घुमा फिरा के आते हैं।
यहाँ पर केस स्टडीज आती हैं और 20 के 20 नंबर के एमसीक्यूज आते हैं, तो यहाँ पढ़ने का तरीका अलग है, करेक्ट। केस स्टडीज क्या होती हैं, इनको कैसे सॉल्व करा जाता है, तो ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा, ठीक। अब अगर हम बात कर लें अपने चैप्टर की, आज जो हम चैप्टर शुरू करेंगे उस चैप्टर का नाम है evolution and fundamentals of business. किसी ज़माने में ये वर्ड इवोल्यूशन यहाँ पर नहीं था बेटे। अलग-अलग, अच्छा एक और बात, अलग-अलग बुक्स में आपको इसके अलग-अलग नाम भी मिल सकते हैं, ठीक। कहीं पर इसका नाम ट्रेड एंड कॉमर्स मिल सकता है। ऑल्दो कंटेंट मैंने सारा का सारा जो लेटेस्ट करिकुलम है उसके हिसाब से आपको पढ़ाऊंगा मैं। तो evolution and fundamental of business, यानी कि Business इवॉल्व कैसे हुआ, और हमारे सिलेबस में यहाँ बिल्कुल जो इंडिया में जैसे इवॉल्व हुआ उसकी बातें बताई हैं कि इंडिया में पुराने ज़माने में Business कैसे होता था, आज कैसे होता है, क्या चेंजेस आए हैं, ये सब चीज़ें इसके अंदर हम पढ़ेंगे। तो आज हम अपना पहला चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है evolution of, evolution of, evolution of business and fundamentals of business. अब अगर मैं आप लोगों के साथ थोड़ा सा डिस्कस करूं और आपसे पूछूं कि Business एक्चुअली है क्या, Business क्या होता है, तो जो Business वर्ड है आप लोगों ने अब तक अपने स्कूल्स में इतना तो सुन ही लिया होगा कि ये दो वर्ड्स से मिलकर बना है, एक है बिजी और एक है नेस, यानी कि बिजी रहना किसी काम में, और बिजी किस में रहना, बिजी रहना इन एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब एक बच्चा सोच रहा है, कह रहा सर इसका क्या मतलब होता है इकोनॉमिक एक्टिविटी का। बेटे हम लोग जितने भी काम करते हैं, हमारी जो एक्टिविटीज होती हैं, हम अपनी एक्टिविटीज को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। One is called as economic activity, economic activities, जिनके पीछे हमारा जो पर्पस है वो पैसे कमाना होता है, ठीक। और एक होती है हमारी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, जिनके बैकग्राउंड में हमारा जो पर्पस है वो पैसे कमाना नहीं होता, तो यानी कि वहां हम वो एक्टिविटीज पैसे कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करते। भाई आप सपोज करिए, if I am teaching you, बेटा ये मेरा प्रोफेशन है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, ऑब्वियस सी बात है, I am teaching for money, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी है कहीं ना कहीं। और अगर मैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात कर रहा हूँ, अगर मैं टीचिंग टू teaching to my son, अगर मैं अपने बेटे को पढ़ा रहा हूँ तो वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, करेक्ट। अगर आप प्रोफेशनली क्रिकेट खेल रहे हैं, आपको फीस मिल रही है, ये सब काम है, तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है। और अगर आप अपनी गली में अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेल रहे हैं तो वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। आप रेस्टोरेंट में जाके खाना खा रहे हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी है। आपकी मम्मी आपको प्यार से खाना खिला रही है, वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, करेक्ट। एक नर्स पेशेंट की जो है, पेशेंट को हेल्प कर रही है, पेशेंट को ट्रीट करने में हेल्प कर रही है, तो वो उसके लिए इकोनॉमिक एक्टिविटी है। घर पे आप बीमार हो जाएं, आपकी मम्मी आपका ध्यान रखें, वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। तो आप इलेवेंथ क्लास के बच्चे हैं, बड़े प्यार से एक बात समझ गए होंगे कि सर हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप, कुछ काम हम पैसा कमाने के लिए करते हैं, कुछ काम हम पैसा कमाने के लिए नहीं करते। तो हम बात कर रहे हैं फिलहाल किसकी, इकोनॉमिक एक्टिविटी की। अब इकोनॉमिक एक्टिविटी, पैसा कमाने की जो एक्टिविटी है, ये भी तीन टाइप की होती हैं। आराम से सुनिएगा बेटे, अभी ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, अभी मैं आपको इसके नोट्स भी दूंगा, नोट्स भी समझाऊंगा। इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक। There will be three types of economic activity. एक को हम कहते हैं Business, एक को हम कहते हैं एम्प्लॉयमेंट, और एक को हम कहते हैं प्रोफेशन। ठीक। अब इन सब के बारे में हम करेंगे डिटेल में बात। I hope आप लोग अपने साथ एक नोटबुक, एक बुक जरूर लेके बैठे होंगे, तो अपने पास नोट्स जरूर मेंटेन करके चलेंगे सब लोग। अब हम इसी को डिस्कस करते हैं सबसे पहले कि किसी भी ह्यूमन बीइंग्स की जो एक्टिविटीज़ हैं, उन ह्यूमन एक्टिविटीज़ को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। One is economic activity and the second is non economic activity. Economic activity business हो सकती है, प्रोफेशन हो सकती है, एम्प्लॉयमेंट हो सकती है। सर इन तीनों में क्या डिफरेंस है? अगर आप, अभी मैं आपको ब्रीफ के लिए बता देता हूं, अभी मैं आपको तीनों का डिफरेंस भी कराऊंगा। अगर आप केवल खरीद कर बेच रहे हैं या बना कर बेच रहे हैं तो वो तो कहलाता है Business. प्रोफेशन में क्या होता है, प्रोफेशन में आप कोई गुड्स नहीं बेच रहे होते, कोई सामान नहीं बेच रहे होते, आप अपनी सर्विस प्रोवाइड करा रहे होते हैं किसी को। तो प्रोफेशन में सर्विस होती है, बदले में आप फीस लेते हैं। एम्प्लॉयमेंट में भी आप अपनी सर्विस दे रहे होते हैं, लेकिन वो अपने एम्प्लॉयर को दे रहे होते हैं, अपने मालिक को दे रहे होते हैं, और बदले में आपको एक फिक्स अमाउंट मिल जाती है सैलरी की फॉर्म में। तो ये तीनों में डिफरेंस होता है। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, रिलीजियस, हम मंदिर जाते हैं, पूजा करते हैं, रिलीजियस एक्टिविटी है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है।
सोशल, हम किसी की हेल्प कर देते हैं। पेरेंटल, आपके फादर आपके लिए जो कर रहे हैं, आप जो उनके लिए कर रहे हैं। पैट्रियोटिक, बेटे देशभक्ति, करेक्ट, इसके लिए जो हम काम कर रहे हैं, करेक्ट, अपने देश के लिए कुछ काम कर रहे हैं, कहीं देश को हमारी ज़रूरत पड़ी तो हम बिना कुछ लिए अपने लिए कुछ करने को तैयार हैं, तो वो क्या है, पैट्रियोटिज्म है, करेक्ट। तो ये हमारी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं। तो आगे चलें, थोड़ा सा और देखते हैं इसका क्लासिफिकेशन हमने, तो अब ये आपका एग्जाम में काफ़ी पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, what is the difference between economic and non economic activity. बड़े आराम से पढ़ते हैं। Economic activities are those by which can earn our livelihood, जिनसे हम अपनी लाइवलीहुड कमाते हैं, यानी कि जिससे हम अपनी रोजी रोटी कमाते हैं, उसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी। और non economic activities are those performed out of love, sympathy, sentiments and patriotism, correct. जो अभी मैंने आपको एग्जाम्पल्स दिए से ऐसे ही यहाँ पर भी कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं। No need to cram, no need to learn, no need to read. अपने आप आप कुछ भी लिख सकते हैं, आपको पता है इकोनॉमिक क्या होता है, नॉन इकोनॉमिक क्या होता है। आगे चलते हैं, टाइप्स। इकोनॉमिक एक्टिविटी को फर्दर हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, Business, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट, ठीक। नॉन इकोनॉमिक को रिलीजियस, सोशल, पेरेंटल और पैट्रियोटिक, करेक्ट, फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। चलिए जी, तो आगे कुछ इमेजेस बस आपको थोड़ा सा ये बताने के लिए कि भाई ये नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। आगे चलते हैं। अब हमारा काम है आज सबसे पहले देखना कि what is business, business क्या है। तो अब आप ये Business का जो मीनिंग है ये आप अपनी नोटबुक में in the form of notes लिख सकते हैं कि Business क्या है, और इसे हम ब्रेक कर करके पढ़ेंगे और ब्रेक कर करके ही हम याद करेंगे, कोशिश करेंगे कि हमें लर्न भी हो जाए। Business may be defined as, business क्या है? पहली बात सर, पहली बात Business एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। ये एक तरीके से Business का फीचर है कि Business एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। Business हम पैसे कमाने के लिए करते हैं और हमारा पीछे कोई पर्पस नहीं होता, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी है। उसमें इन्वॉल्व होता है या तो प्रोडक्शन, यानी कि या तो आप बनाकर बेचें, ठीक, दूसरी बात या तो आप बनाकर बेचें, प्रोड्यूस करके बेचें, एंड सेल ऑफ गुड्स, या खरीद कर बेचें, ठीक, एंड सर्विसेज। बेटे प्रोडक्ट भी और सर्विस भी। देखो कई बार ऐसा होता है कि हम केवल अपना प्रोडक्ट बेच रहे होते हैं, कई बार हम अपना प्रोडक्ट के साथ सर्विस भी बेचते हैं। आप जैसे सपोज करिए आप एक रेस्टोरेंट में गए, आप वहां पर खाना खाते हैं, तो रेस्टोरेंट आपको प्रोडक्ट तो देता ही देता है, साथ ही साथ अपनी सर्विस भी देता है। आप अगर एक मूवी थिएटर में पिक्चर देखने के लिए जा रहे हैं तो वो आपको अपनी सर्विस देते हैं। अगर आप सपोज करिए आप स्कूल में पढ़ने के लिए जा रहे हैं, वो आपको केवल सर्विस देते हैं। क्लियर? तो अंडरटेकन विद मोटिव, और ये हम क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे हमारा मोटिव क्या है? अगर कोई कह रहा है कि मैं आपसे, कि मैं कर तो रहा हूं Business, लेकिन भाई साहब मैं आपसे कुछ नहीं कमा रहा, तो बेटे झूठ बोल रहा है वो, क्योंकि Business के पीछे मोटिव ही क्या है? Earning profit. तो Business का बिल्कुल सिंपल सा मोटिव है प्रॉफिट कमाना। कैसे कमाना? By satisfying human needs in the society. तो कोई भी व्यक्ति Business कैसे कर रहा है? दूसरे की नीड को पूरा करके, दूसरे को वो देके जो उसे चाहिए। आप एक बात सोचिए कि लोग दूसरों के बीमारी से भी कमा रहे हैं ना। अगर किसी का सपोज करिए एक उसका मेडिसिन्स का Business है, तो वो तो दूसरों की प्रॉब्लम्स से कमा रहा है ना, कि दूसरों को प्रॉब्लम होगी तो ही वो कमाएगा। तो दूसरे की जो नीड है उस नीड को सेटिस्फाई करके ही हम क्या करते हैं, कुछ कमाते हैं। आपकी नीड है एजुकेशन, आपकी नीड है नॉलेज, आपकी नीड है Business स्टडीज, आपकी नीड है इलेवेंथ क्लास में अच्छे नंबर लाना। आपकी नीड को फुलफिल करके मैं पैसे कमाऊंगा, करेक्ट? तो सिंपल सी बात है, हम दूसरे की नीड को क्या कर रहे हैं, सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो Business एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिसमें इन्वॉल्व होता है production and sale of goods and services, sale of goods भी और सर्विस भी, जो हम किस क्यों करते हैं, with the motive of earning profit by satisfying human needs in the society. Clear? This is the accurate meaning of the Business. लेकिन अगर आप और भी मीनिंग्स कुछ पढ़ना चाहें, you can go through this. These are various Business personalities जिन्होंने अलग-अलग डेफिनेशंस दी हैं Business की। तो आप कुछ भी कर सकते हैं, कोई से भी आप पढ़ सकते हैं, ऐसे ही अपनी सामान्य ज्ञान को, कॉमन सेंस को इम्प्रूव करने के लिए। Business is any enterprise. Business कोई भी एंटरप्राइज होती है। बेटे एंटरप्राइज का मतलब जो रिस्क बियर करता है उसे एंटरप्राइज कहते हैं। आपने सुना भी होगा, हाँ, अपने आसपास थोड़ा सा ऑब्जर्व कीजिएगा, ABC enterprises, Mohan enterprises, Messrs Hari Prakash enterprises, ऐसे ऐसे आपको वर्ड एंटरप्राइज का मतलब वो इंडिकेट करता है that we are doing Business, हम एक Business यूनिट है, हम Business हैं, करेक्ट।
तो engaged in the production and distribution of goods for sale in the market और rendering services for a price. Clear? तो क्या करते हैं वो, सर्विस या गुड्स प्रोवाइड करा रहे होते हैं, तो हम उसे क्या बोलते हैं, Business बोलते हैं। क्लियर? कोई डाउट यहाँ तक? चलिए आगे आते हैं। I hope यहाँ तक की बात आपको क्लियर होगी। ठीक, अब आते हैं हम Business की करेक्टरिस्टिक्स पर या Business के फीचर्स पर। नेचर, करेक्टरिस्टिक्स एंड फीचर्स। बेटे तीनों में से कुछ भी आ जाए तो आपको आंसर यही लिखना है। अब एक बात आप समझ चुके हैं कि पहली बात, अब ये मैं बेटे इलेवेंथ क्लास के बच्चे इतना नहीं हम बार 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 एक चीज़ को रिपीट करेंगे, नहीं तो क्लासेस बहुत बड़ी बड़ी हो जाएंगी, परेशान हो जाएंगे हम पढ़ते पढ़ते। अब सबसे पहले आपको लर्न करना है कि Business की सबसे पहली करेक्टरिस्टिक है कि Business एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। क्या है Business? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी, मतलब Business is carried on with the motive of earning profit. फिर आप उसको और थोड़ा एक्सप्लेन करके बता सकते हैं कि Business नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है जो कि लव, अफेक्शन, केयर, पैट्रियोटिज्म इसकी वजह से हो। Business के पीछे हमारा मोटिव ही क्या होता है? प्रॉफिट कमाना। Correct? So this is the first point कि Business क्या है, एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिसमें हमारा पर्पस ही पैसे कमाना होता है। I hope agree होंगे आप इस बात से। आगे चलते हैं, सेकेंड पॉइंट पे आते हैं। प्रोडक्शन, या तो आप गुड्स को प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते हैं या आप प्रोक्योर करते हैं। प्रोक्योर मतलब बाय एंड सेल, आप खरीदते हैं और आगे बेच देते हैं। तो बेटे Business बनाकर बेच रहे हो तो वो मैन्युफैक्चरिंग Business होता है, और अगर आप खरीद कर बेच रहे हो तो वो ट्रेडिंग Business होता है। क्लियर? तो देखिए पढ़ते हैं इसको। बिफोर गुड्स आर ऑफर्ड, आप किसी को अगर गुड्स ऑफर करने वाले हैं to the people for consumption, these must be either produced और प्रोक्योर्ड। भाई मैं तुम्हें कोई चीज़ प्रोड्यूस कर देने वाला हूं तो देने से पहले या तो बनाऊं या खरीद कर रख लूं। तो Business वही है कि जिसमें आप चीज़ बनाएं और सामने वाले की नीड को सेटिस्फाई करने के लिए वो उसे प्रोवाइड करा दें। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या था? इकोनॉमिक एक्टिविटी है। सेकेंड पॉइंट क्या है हमारा? Production and procurement of goods and services. I hope यहां तक की बात आपको क्लियर है। आगे चलते हैं, थर्ड पॉइंट आता है सेल और exchange of goods and service. बेटे अब सिंपल सी बात है कि Business तभी बनता है जब हम उस प्रोडक्ट का क्या करें, सेल करें आगे, मतलब हम सामने वाले को प्रोडक्ट दे दें और बदले में उससे पैसे ले लें, तो ही तो Business है। ये थोड़ी मैं आपको दूर दूर से दिखाता रहूंगा, देखो भैया कितना अच्छा सामान है, कितना अच्छा सामान है, आप भी देखते रहोगे ना, आप खरीदोगे ना मैं बेचूंगा और कह रहे हो जी Business हो गया, ऐसा तो नहीं होता। देखें, the essential characteristics of the business is that there should be sale और exchange of goods और service between the seller and the buyer, correct. Seller और बायर के बीच में गुड्स और सर्विस क्या होनी चाहिए? एक्सचेंज। मैं आपको कोई सर्विस दूं, आप मुझे बदले में पैसे दे दें, ठीक। अभी मैं आपको बताऊंगा कि Business में सर्विस की बात भी हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि बेटे कभी-कभी तो प्रोडक्ट अकेला जाता है, कभी-कभी प्रोडक्ट के साथ सर्विस भी अटैच होकर जाती है, करेक्ट। प्रोफेशन जो होता है वो बिल्कुल अलग होता है। प्रोफेशन में केवल सर्विस ही होती है और वो भी पर्सनलाइज्ड सर्विस होती है, जैसे डॉक्टर, लॉयर, उन्हें प्योर प्रोफेशनल्स कहते हैं, ठीक। डायरेक्टली और indirectly business involve transfer of exchange of goods and service for the value. चाहे आपको मैं डायरेक्टली दूं, चाहे मैं इनडायरेक्टली दूं, कैसे भी मैं आप तक गुड्स पहुंचाऊं, वो आपका क्या कहलाएगा? Sale of goods. तो एक्सचेंज ऑफ टाइटल जरूर होना चाहिए। भाई जब आपने मेरे को पैसे दे दिए तो पहले मैं मालिक था, अब आप मालिक हो गए उस गुड्स के। मेरी एक बुक शॉप है, आप वहां पर बुक्स खरीदने के लिए आए, मैंने आपको बुक दे दी, मैंने आपसे पैसे ले लिए, पहले उस बुक का मालिक मैं था, अब आप उस बुक के मालिक हैं, ठीक। तो ये हम क्या कर रहे हैं? सेल और एक्सचेंज की हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, dealing in goods and service on the regular basis. अब बेटे इसी पॉइंट पर केस स्टडीज आ जाती हैं, इसी पॉइंट पर केस स्टडीज आती हैं। <coughs> क्या केस स्टडी आती है? फॉर एग्जाम्पल कि मेरे पास एक पुराना मोबाइल फ़ोन था और मैंने उसे ओ एल एक्स पे बेच दिया, तो क्या वो Business है? तो the answer is absolutely no, क्योंकि बेटे वो काम मैंने रेगुलर बेसिस पर नहीं करा, मैं बार-बार नहीं कर रहा उस काम को, वो तो मेरा फ़ोन पुराना हो गया था तो मैंने बेच दिया। So this will not considered as business. Business उसी को कहते हैं हम जहां पर आप रेगुलर बेसिस पर आप उसी चीज को बार-बार बेच रहे हैं या आप अपनी सर्विस बार-बार दे रहे हैं उसको। क्लियर? तो जरा देखिए, business involve dealing in goods और service on a regular basis, very important point है, रेगुलर बेसिस पर। और one single transaction of sale और purchase therefore does not constitute business. अगर आप केवल एक ही बार कोई चीज खरीदते हैं या एक ही बार बेचते हैं तो वो Business नहीं कहलाता। क्लियर? तो ये बात आपको क्लियर है। आगे चलते हैं, प्रॉफिट अर्निंग। बेटे Business का जो मेन ऑब्जेक्टिव है, जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या होता है? प्रॉफिट कमाना। ठीक है, तो देखिए one of the main purpose, और भी मेन पर्पस होते हैं लेकिन मेन ऑब्जेक्टिव सबसे बड़ा यही है, is to earn income by way of profit. Profit की फॉर्म में क्या कमाए वो? इनकम कमाए। ये Business की अगली करेक्टरिस्टिक है।
तो प्रॉफिट अर्निंग होनी चाहिए। उसके बाद है अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। ऑब्वियस सी बात है, यानी कि रिटर्न का मतलब बेटे यहाँ पर है जिसको आप अभी प्रॉफिट कह रहे थे। अब Business में हमारा जो प्रॉफिट है वो अनसर्टेन होता है। रीजन बहुत सी चीजें हमारे कंट्रोल में नहीं होती, हमें पता नहीं होता बहुत सी चीजों का। तो देखिए जरा, अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न क्या होता है, refers to lack of knowledge relating to the amount of money that the business is going to earn. आपको क्या पता कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आप कितने पैसे कमाओगे। ज्यादा कस्टमर आ गए तो ज्यादा कमाओगे, कम आए तो कम कमाओगे, अनसर्टेन है, ठीक। एवरी Business इन्वेस्ट मनी, जिसे हम लोग कैपिटल बोलते हैं, to run its activities with the objective of earning profit, but it is not certain as to what amount of the profit will be earned. ये बात कहना मुश्किल है कि भाई हम कितना प्रॉफिट कमाएँगे। आप उसका एक अंदाजा तो लगा सकते हैं, लेकिन आप बिल्कुल एक्यूरेटली कैलकुलेट नहीं कर सकते कि आप होने से पहले ही बता दें कि हमें कितना प्रॉफिट होगा। क्लियर? तो profit earning is the another characteristic of the business. Next आता है एलिमेंट ऑफ रिस्क। ऑब्वियस सी बात है एलिमेंट ऑफ रिस्क, और इसी बात से तो अनसर्टेनिटी है प्रॉफिट की। रिस्क होता है, रिस्क किस बात का रिस्क, अभी आगे चलकर मैं आपको बताऊँगा कि रिस्क के बहुत सारे टाइप भी होते हैं, टाइप ऑफ रिस्क भी बात करेंगे हम। रिस्क क्या है? अनसर्टेनिटी है। The risk is uncertainty associated with an exposure to the loss. ठीक है, अनसर्टेनिटी भी है, रिस्क भी है यहाँ पर कि हो सकता है हमें प्रॉफिट हो ही ना, हमें लॉस हो जाए। तो क्या है, रिस्क ही है, एलिमेंट ऑफ रिस्क हमेशा रहता है। Business में हमेशा थोड़ा बहुत जोखिम होता है। पता नहीं भाई मैंने तो बहुत सारा माल लगा दिया दुकान में, मैंने तो दुकान भी बहुत अच्छी जगह खोली है, लेकिन ग्राहक नहीं आया, पता नहीं क्यों नहीं आया। हो सकता है उसे मेरी दुकान का नाम पसंद नहीं है, हो सकता है उसे मेरी शक्ल पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं आया, दुकान पे कस्टमर नहीं आया, आपको लॉस हो गया। तो अनसर्टेन होता है, कभी आपको बहुत फायदा भी हो जाता है, कभी आपको बिल्कुल फायदा नहीं होता। ठीक, तो ये हमारा नेक्स्ट पॉइंट हुआ। ठीक, I hope यहाँ तक की बात आपको क्लियर है। अगली क्लास में मैं आपको क्या कराने वाला हूँ, जो अभी हमने बात करी थी कि Business, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट की हमने बात करी थी। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे Business, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। तो आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा, Business क्या है और Business की करेक्टरिस्टिक्स क्या है। There are 7 characteristics of a business, हमें उसे लर्न करना है। तो अब हम कल की क्लास में क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे, पहले आते के साथ ही जल्दी से एक क्विक रिव्यू करेंगे फटाक से, ठीक, कि हमने आज की क्लास में क्या पढ़ा था, और फिर हम अपने कल के टॉपिक पे आएँगे। तो डेली मैं आपको ऐसे ही बताऊँगा कि कल हम क्या पढ़ने वाले हैं, और आते के साथ ही पहले रिव्यू, फिर उसके बाद फटाक से अगली क्लास। I hope यहाँ तक की बात आपको क्लियर है। तो आज हमने पढ़ लिया Business and characteristics of Business.
I hope आपको यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी। और बेटे मेरी आप लोगों को ये रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा अच्छा रहेगा आप साथ में कुछ ना कुछ नोट ज़रूर किया करें, आप नोट ज़रूर बनाएं तो आपको बेहतर समझ में आने लगेगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you, have a nice day.